नमस्कार साथियों 11 जनवरी को देश और दुनिया में कई ऐसी महत्वपूर्ण घटनाएँ हुई जो इतिहास के पन्नों में दर्ज हो चुकी हैं। तो चलिए जानते हैं 11 जनवरी से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाओं को। आज ही के दिन सन 1613 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना पहला कारखाना सूरत में खोला था और इसके लिए कंपनी ने मुगल बादशाह जहांगीर से इजाज़त भी ली थी और जहांगीर ने अपनी एक खास रणनीति के तहत ही कंपनी को व्यापार करने की इजाज़त दी थी। हालाँकि धीरे धीरे कंपनी ने पूरे भारत में अपना कारोबार बढ़ाया और अंततः भारत को राजनीतिक रूप से गुलाम भी बना लिया। आज ही के दिन सन उन्नीस सौ बहत्तर में पूर्वी पाकिस्तान का नाम बदलकर बांग्लादेश किया गया था और आज़ादी के पहले भारत का अधिकांश पूर्वी हिस्सा बंगाल के नाम से जाना जाता था, लेकिन भारत पाकिस्तान बंटवारे के कारण भारत को पश्चिमी बंगाल और पाकिस्तान को पूर्वी बंगाल मिला और बाद में पाकिस्तान ने इसी पूर्वी बंगाल का नाम बदलकर पूर्वी पाकिस्तान कर दिया और पाकिस्तान से अलग होने के बाद पूर्वी पाकिस्तान को बाद में बांग्लादेश नाम से जाना जाने लगा। आज एक दिन सन उन्नीस सौ चौवन में बचपन बचाओ आंदोलन के संस्थापक और नोबेल पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी जी का जन्म मध्य प्रदेश के विदिशा में हुआ था। और कैलाश सत्यार्थी जी का मानना है कि बाल मजदूरी महज एक समस्या नहीं, बल्कि ये कई समस्याओं की जड़ भी है। और बाल मजदूरी खत्म करने के उद्देश्य से ही इन्होंने बचपन बचाओ आंदोलन की शुरुआत की थी और अब तक लगभग इस आंदोलन के तहत अस्सी हजार से ज़्यादा मासूमों की ज़िंदगी तबाह होने से ये बचा चुके हैं। और इनके इन्हीं कार्यों को देखते हुए सन 2014 में इनको शांति का नोबेल पुरस्कार भी दिया जा चुका है। आज ही के दिन सन उन्नीस सौ तिहत्तर में भारत के सबसे अनुभवी क्रिकेटरों में से एक राहुल द्रविड़ जी का जन्म मध्य प्रदेश के इंदौर में हुआ था और लंबे समय तक इनकी बल्लेबाजी करने की क्षमता के कारण ही इन्हें दीवार के रूप में भी जाना जाता है। और सुनील गावस्कर और सचिन तेंदुलकर के बाद ये तीसरे ऐसे भारतीय बल्लेबाज हैं जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में दस हज़ार से ज़्यादा रन बनाए हैं। इसके अलावा ये पहले और एकमात्र ऐसे बल्लेबाज हैं जिन्होंने भारत के साथ खेलने वाली सभी दस टेस्ट क्रिकेट टीमों के खिलाफ शतक भी लगाया है। आज ही के दिन सन उन्नीस सौ छियासठ में जय जवान जय किसान का नारा देने वाले और भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी का निधन उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में हो गया था। और शास्त्री जी की साफ सुथरी छवि को देखते हुए नेहरू जी के निधन के बाद इनको ही भारत का प्रधानमंत्री बनाया जाता है। और प्रधानमंत्री बनने के तुरंत बाद ही 1965 में ही भारत और पाकिस्तान का युद्ध हो जाता है, जिसमें भारत पाकिस्तान के बहुत से हिस्से पर कब्जा कर लेता है। लेकिन यूएसए और रसिया के दबाव के कारण इन दोनों देशों के बीच में समझौता होता है और शास्त्री जी इस समझौते की सभी बातों को मानने पर मंजूर हो जाते हैं, लेकिन वो इस जिद पर अड़ जाते हैं कि वो जीती हुई जमीन को कभी भी वापस नहीं लौटाएंगे। आज ही के दिन सन 2008 में माउंट एवरेस्ट को फतेह करने वाले पहले व्यक्ति सर एडमंड हिलेरी जी का निधन हो जाता है।